कुछ कर लो, LoadShedding का दौरानिया और बढ़ेगा। आज मैं जिस गरीब खाने से निकल करके और यहाँ तक पहुँचा हूँ, हर एक घंटे के बाद एक घंटे की LoadShedding कराची में भी शुरू हो चुकी है।
जय हिंद दोस्तों, modi days में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज Pak media बात कर रहा है कैसे पाकिस्तानी सरकार ने pakistan की बिजली की कीमत और भी ज़्यादा बढ़ा दी है और pakistan में अब 12 घंटे की रोज़ाना LoadShedding हो रही है और गर्मी में LoadShedding इससे भी ज़्यादा बढ़ेगी, तो फ्यूचर में पाकिस्तानियों को बिना बिजली के ही गुजारना पड़ेगा। और बिजली तो वैसे भी नहीं आ रही और उसके बाद भी पाकिस्तानियों के बिजली के बिल बढ़ा दिए गए हैं और बिजली के ऊपर और भी ज़्यादा पैसे वसूले जा रहे हैं और पाकिस्तानियों के घर में बिजली तक नहीं आ रही इतने ज़्यादा पैसे देने के बावजूद। तो Pak media आज इस पे रो रहा है। दोस्तों, ये वीडियो बहुत ही मज़ेदार है, तो इसे आप पूरा ज़रूर देखिएगा। तो चलिए और इंतज़ार न करके ये वीडियो देखते हैं।
बिजली की कीमतों में आठ रुपये फी यूनिट इजाफे का ऐलान करके आपको मज़ीद हैरान कर दिया गया है। परेशान करने के लिए के इलेक्ट्रिक भी मौजूद है। के इलेक्ट्रिक ने आपको फरमाया कि भाई कुछ कर लो, LoadShedding का दौरानिया और बढ़ेगा। आज मैं जिस गरीब खाने से निकल करके और यहाँ तक पहुँचा हूँ, वहाँ कल आपने अपना दुखड़ा रोया था कि हर एक घंटे के बाद डेढ़ घंटे और आधे घंटे के लिए, और आज आपकी देखा देखी मेरा ख्याल है कि मुझे भी सज़ा दी जा रही है। हर एक घंटे के बाद एक घंटे की LoadShedding कराची में भी शुरू हो चुकी है। लेकिन आपने कहना सिर्फ के इलेक्ट्रिक को है, के इलेक्ट्रिक के सर पे जिसका दस्त शफकत है, के इलेक्ट्रिक को जिसने प्राइवेटाइज किया, के इलेक्ट्रिक के मामलात में जो अंकल लोग मौजूद हैं, आपने उनकी तरफ नहीं जाना, वरना मुल्क के आइन कानून फलाना फलाना कौमी मफाद आप सबका सत्यानाश कर बैठेंगे और फिर आप गद्दार ठहरेंगे, जिस तरह इमरान खान गद्दार ठहरा है। महंगाई एक खबर बता रही है अट्ठाईस माह की बुलंद तरीन सतह पर। ये खबर मैंने घर में नहीं छापी, पहले मैं दिखा भी दूं, कहीं लोग शुबा करें। ये 28 माह की बुलंद तरीन सतह पर महंगाई पहुंच चुकी है। 14 से जायद जो बिजली के वो थे स्टेशन, वो बंद थे। भाई आप आए, आपने नोटिस लिया, आपने चलवा दिया, तो बिजली कहां चली गई?
बिल्कुल सही।
pakistan का सबसे बड़ा शहर, और pakistan का सबसे बड़ा शहर छोड़ो, पूरा pakistan, इमरान खान बिजली अपनी जेब में डाल करके ले गया। बिजली तो यही मौजूद है ना, बिजली वाले भी यही मौजूद हैं।
जी।
भाई जरा पूछो तो जरा पूछो तो कि कौन है इस बोरान के पीछे। ये बोरान जो है, जो अवाम को इस गर्मी का खास तोहफा है, हर सीजन में मिलता है, हर दफा मिलता है, लेकिन इस बार ये देन किसकी है जरा पूछो, अगर कौमी मफाद को बुरा न लग जाए।
और पेट्रोल के बाद बिजली भी महंगी हुई। आईएमएफ की शर्त पर अवाम पर बिजली गिराते हुए बिजली की कीमत में फी यूनिट तकरीबन 45 फीसद इजाफा कर दिया गया। 45 फीसद। रिपोर्ट के मुताबिक नेपरा ने जो बिजली के बुनियादी टैरिफ है उसमें बड़ा इजाफा किया है और नेपरा एलामिया के मुताबिक बुनियादी टैरिफ की कीमत में सात रुपये इक्यानवे पैसे फ़ी यूनिट बढ़ाने की मंजूरी दी गई है, जिसके बाद आइंदा माली साल से जो बिजली का औसत टैरिफ है वो चौबीस आशारिया बयासी रुपये फ़ी यूनिट होगा। और नेपरा का ये भी कहना है कि जी तेल की कीमत और पैदावारी लागत बढ़ने के बायस बिजली की जो कीमत है उसमें इजाफा किया गया और फैसले का इतलाक यकम जुलाई से होगा। अच्छा, इससे पहले भी नेपरा का बुनियादी जो टैरिफ है वो सोलह अशारिया नौ एक रुपये था फ़ी यूनिट था। और अब ये जो के इलेक्ट्रिक उसने भी खबरदार कर दिया है कि जो शहर में जो आइंदा आने वाले दिनों में LoadShedding है वो कम होने के बजाय बढ़ सकती है। कुदरती गैस की सप्लाई सिफर हो जाने पर ये जो बाज़ पैदावारी प्लांट है ना, ये आपको पता है बंद है। सनती इलाके जो अभी तक बिजली की LoadShedding से आप कह लें कि मुस्तस्ना है, उन्हें भी LoadShedding का सामना हो सकता है। तो के इलेक्ट्रिक की जो चीफ मार्केटिंग ऑफिसर हैं उन्होंने सहाफ़ियों को ब्रीफिंग के दौरान ये बताया है, ज़रा सुन लीजिएगा आप भी, कि जी शहरियों के लिए फ़िलहाल कोई अच्छी खबर नहीं है। उन्होंने सारिफीन को मशवरा दिया है कि अगर वो बीस फ़ीसद बिजली का इस्तेमाल कम कर दें तो उनका बिल एक साल पहले आने वाले बिल के बराबर आएगा। फार्मूला देखें ज़रा कैसे।
देखिए, बिजली के अंदर इमरान खान साहब जिस किस्म की अपनी गवर्नेंस पीछे छोड़ के गए हैं, जिसके अंदर वो ट्रांसमिशन के, डिस्ट्रीब्यूशन के और बाकी जो मसाइल थे, उन्होंने उनके अंदर कोई बेहतरी नहीं लेके आए। इसीलिए आपने देखा कि इस चीज के बावजूद कि कोविड के अंदर आपकी रिकॉर्ड लो कीमतें हुई पेट्रोल की, आप क्रूड ऑयल की, डीजल की, आपका सर्कुलर डेट फिर भी 1100 अरब से उठ के 2500 अरब को छू रहा था, जब आपके ईंधन का खर्चा पावर प्लांट्स के लिए तकरीबन छह रुपए के करीब था। आज तो जब आपका 115 डॉलर के ऊपर तेल आ गया हुआ है और आपकी जो जनरेशन कॉस्ट, फ्यूल कॉस्ट की मैं बात कर रहा हूँ, कैपेसिटी पेमेंट्स वगैरह जो प्लांट्स हैं वो तो एक कांस्टेंट है, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भी चैलेंज थी और जो हमें भी चैलेंज है और जो आने वाली हुकूमत को भी होंगी, क्योंकि जो प्लांट्स लगते हैं उनको आपको डेट सर्विसिंग करने के लिए आपके फिक्स चार्जेस देने होते हैं। तो मैं सिर्फ ईंधन की बात कर रहा हूँ, आज ईंधन का खर्चा ही तेरह चौदह रुपए के ऊपर आ गया है। तो अब ये डिफरेंशियल जो है कहां से जनरेट करें अगर आपके पास पैसे नहीं है? तो हम कोशिश ये करेंगे कि मिनिमम से मिनिमम उसकी प्राइस इंक्रीज भी पास ऑन करें और आहिस्ता आहिस्ता इनको यहाँ पे रोकने की कोशिश करें through improved governance in the transmission and distribution sector, क्योंकि वहां पे 20-20 25-25% की आज भी चोरी हो रही है, वहां पे 20-20 25% की आज भी लैक ऑफ पेमेंट हो रही है। तो जब वहां से आपको इंप्रूवमेंट लाएंगे तो आप इस चीज को क्वेश्चन कर सकते हैं, वरना अनफॉर्चुनेटली ये जो महंगाई का सिलसिला दुनिया के अंदर तेल, तेल की कीमत बढ़ने से है, वो आपको आगे ट्रांसफर करना पड़ेगा।
चलिए दोस्तों, इस वीडियो पे बात करते हैं। तो पाकिस्तानी सरकार ने जो बिजली की कीमत बढ़ाई है तो फ्यूचर में उन्हें इससे भी ज़्यादा बढ़ानी पड़ेगी कि pakistan मेनली बिजली ऑयल और कोल से बनाता है और ऑयल की कीमत भी बहुत ही ज़्यादा बढ़ गई है इंटरनेशनल मार्केट में और कोल की कीमत पाँच गुना बढ़ गई है नॉर्मल से। तो pakistan को अभी भी बिजली में मुझे जितना याद है हर यूनिट बीस रुपये का नुकसान हो रहा है। तो pakistan का फ्यूचर में बिजली की कीमत बारह रुपये और भी बढ़ानी पड़ेगी, क्योंकि इस बार उन्होंने आठ रुपये बिजली की कीमत बढ़ाई है। तो pakistan में बिजली और भी ज़्यादा महंगी होगी और बिजली की कीमत बढ़ने के बाद pakistan में महंगाई भी बढ़ेगी, क्योंकि दुकान में लोग बिजली ही इस्तेमाल करते हैं और गर्मी आ रही है, इसीलिए pakistan में बिजली की जो डिमांड है वो भी बढ़ेगी और सप्लाई स्टेबल रहेगी। तो इसीलिए LoadShedding pakistan में और भी ज़्यादा बढ़ेगी और बारह घंटे की LoadShedding तो सिर्फ शुरुआत है। मुझे लगता है कि पहले जैसे pakistan में सोलह से अठारह घंटे की LoadShedding होती थी वो दिन फिर से आ रहे हैं और गर्मी में अगर सोलह से अठारह घंटे की LoadShedding फिर से शुरू हुई तो pakistan की हालत और भी ज़्यादा ख़राब होगी। और pakistan जो आवाम है जो पहले ही गुस्से में है ऑयल प्राइसेस बढ़ने के लिए और बिजली कीमत फिर से जो बढ़ेगी उसके बाद, तो pakistan का फ्यूचर अच्छा नहीं दिख रहा और जो नई सरकार आई है उन्हें ये सब झेलना पड़ेगा। और pakistan के पास इसके अलावा और कोई रास्ता भी नहीं है, क्योंकि जैसे मैंने कहा कि pakistan के पास देने के लिए सब्सिडी नहीं है और pakistan अभी भी बिजली पे बारह रुपये का नुकसान कर रहा है पर यूनिट बिजली कीमत बढ़ाने के बाद भी, तो pakistan का फ्यूचर अच्छा नहीं है। तो आखिर में मैं यही कहूँगा कि pak media जो अभी रो रहा है कि बिजली कीमत बढ़ गई है, महंगाई हो रही है, तो फ्यूचर में बिजली कीमत और भी ज़्यादा बढ़ेगी। तो देखते हैं क्या होता है फ्यूचर में। दोस्तों ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you very much.